Good morning guys, welcome back to my channel. जो मेरे चैनल पे नए हैं मैं उन्हें बता दूँ, मैं हूँ सलोनी जीतपुरे और आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है सुबह के सात बजे से और यहाँ हमारी चाय बन रही है। ठंडी में सुबह सुबह गर्मा गर्म चाय पीना तो सबको ही पसंद होता है, तो हम लोग भी चाय पीते हैं सुबह। और फिर आरू को नाश्ता करवा कर मैंने बाहर मम्मी के साथ भिजवा दिया है घूमने के लिए। तो दादू उसको जिप्सी चला के दिखा रहे हैं और वो देख रही है टेबल पे बैठ के। ये जो राउंड वाला टेबल है इस पे आरू को बैठना बहुत अच्छा लगता है, उस पे बैठ के राउंड राउंड घूमते रहती है। और ये भैया मेडिकल वाले भैया है, जो सामने मेडिकल है वो वाले भैया है, आरू को खिलाने आए हैं। और हमारे गांव का रोड हमारे घर के सामने तक बन चुका है, मतलब कि थोड़े नीचे से बनते हुए आ रहा है और हमारे घर के सामने तक आया है। अभी एक से डेढ़ किलोमीटर रोड बनने का ही है, तो उसमें पता नहीं अब कितना टाइम लग जाता है। दो से तीन महीना तो हो चुका है ये बनते बनते और अभी इतना ही बन पाया है। अभी आगे भी काम शुरू हो चुका है, पता नहीं अब कब तक बनता है, तो देखते हैं। और मैं दुकान में हूँ, सामान दे रही थी ग्राहकों को और फिर खाना बनाया मैंने। आज दाल भापले बनाए हैं हमने, तो दाल तो पक चुकी है हमारी, भापले भी भपा चुके हैं, बस उसमें डीप फ्राई करने का बचा है। तो हम इसे इडली स्टैंड में डीप फ्राई करते हैं और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे डली हुई है ब्लॉग में ही, तो आप सर्च करके देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे लगते हैं दाल भापले, हमारे घर में तो सभी को बहुत पसंद है। और फिर सारा काम ख़त्म करके आरू को सुला कर मैं बारह बजे, बारह दस हो गए हैं, बारह बजे से पढ़ना स्टार्ट करने वाली थी, लेकिन ग्राहक आ गए थे तो फिर सामान देने में हो गया इधर उधर। तो यहाँ मैं अब पढ़ने वाली हूँ बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। ये सब्जेक्ट टीचरशिप की कोई भी एग्ज़ाम दे लो सब में ही आता है। ये सब्जेक्ट मैंने आज ही पढ़ना स्टार्ट किया, इसलिए सबसे पहले उसका सिलेबस लिखा और उसके बाद मैंने इसकी पहली क्लास देखी। तो इसमें मैंने सबसे पहले विकास की अवधारणा एवं इसका अधिगम का सिद्धांत और टॉपिक पढ़ा और साथ में ही मैं नोट्स बनाते हुए भी चल रही हूँ, क्योंकि मैंने कोई कोर्स परचेस नहीं किया हुआ है, तो मुझे लिखा हुआ पीडीएफ कुछ भी नहीं मिलने वाला है, इसलिए मैं खुद से ही लिख रही हूँ और इससे मुझे ही रिवीजन करने में आसानी होगी। और ये पढ़ते पढ़ते डेढ़ बज चुके और फिर मैंने दो मिनट का रेस्ट लिया और उसके बाद मैंने मैथ्स पढ़ना स्टार्ट किया। मैथ्स में नंबर सिस्टम पढ़े, जब तक थोड़ा ही पढ़ा था कि आरू उठ गई। आरू सो के उठी इसलिए ऐसे दिख रही है एकदम गुस्से में, लेकिन अभी उसका मूड थोड़ा सही नहीं था। सो बच्चे सो के उठते तो वैसे भी मूड उतना सही नहीं रहता है। फिर मैंने आरू के लिए खाना बनाया, खाने में आज ओट्स बनाए थे आरू के लिए। और फिर अब मैं दोपहर का खाना खा रही हूँ। मैं सुबह जल्दी ही खाना खा लेती हूँ, दस बजे लगभग, और फिर दोपहर में भी खाना खाती हूँ। तो दाल भापले खा रही हूँ मैं। और आरू के लिए आज मैंने ओट्स में थोड़ी सी मिर्ची पाउडर भी डाली थी। अब वैसे तो मैं उसे फीका ही खाना देती थी अभी तक, लेकिन अब थोड़ा सा तीखा भी देना स्टार्ट कर रही हूँ। पता नहीं वो खा भी पाती है या नहीं। मतलब एकदम हल्की मिर्ची। और फिर खाना वाना खाया, फिर आरू को बाहर ले गया, शाम हो गई है, अभी पाँच बज गए लगभग। और आरू यहाँ पे बैट बॉल खेल रही है और दुकान में ग्राहक भी आते ही रहते तो उनसे बातें बातें करती रहती है। अभी भी मौसम कुछ सही नहीं है, बदली ही आ रही है और सामने का व्यू कुछ ऐसा है। और हमें बड़ी भी बनाने की, लेकिन ये बदली के कारण बना ही नहीं पा रहे हैं। बड़ी को साल भर स्टोर करके रखना होता है, इसलिए मौसम एकदम सही होना चाहिए ताकि अच्छे से सूख जाए, वो ख़राब ना हो। और ये रोड बन रहा है, इससे आने जाने वालों को बहुत ही परेशानी हो रही है। इतनी सी जगह में से जाना पड़ रहा है कि जहाँ तक रोड बनी इतनी सी जगह है सारी तरफ, क्योंकि साइड में तो घर बने हुए हैं। और यहाँ पे आरू और उसके दादू खेल रहे हैं बैट बॉल। और यहाँ पे आरू को उसके चाचू दिख चुके हैं, तो आरू उनके पास जा ही नहीं रही है। और यहाँ पर मैं शाम का खाना बनाने की तैयारी कर रही हूँ। लहसुन छिल छिल के रखे हैं मैंने, तो उसी प्लेट से आरू आरती उतार रही है कि जैसे देखती है वैसे करने लगती है। इस आरू ने कहीं आरती उतारते देखा होगा तो बस किसी भी प्लेट को लेके ऐसे ही करती है, आरती उतारने लगती है। अगर घर का काम करके सिर्फ पढ़ाई ही करना हो तो थोड़ा मैनेज हो जाता है, लेकिन बच्चों को संभालना और उनका मूड कभी कैसा रहता है कभी कैसा, तो उसके हिसाब से घर का काम ख़त्म करके बच्चों को संभाल के पढ़ाई करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे आरू प्लेट में से कपूर ले रही है और साथ में लहसुन भी बिन रही है। और यहाँ देखो आरू मेरी ही आरती उतारने लगी। बच्चे ऐसे ऐसे हरकतें करते हैं, बहुत ही फ़नी, जो बहुत ही अपसेट हो और बच्चों की ऐसी फ़नी हरकतें देख ले तो हंस हँसी ही आ जाए। और यहाँ पर हमारे श्याम का खाना बन रहा है। आज हम श्याम में एक कड़ी और रोटी बना रहे हैं। तो आज के ब्लॉग को हम यहीं एंड करते हैं। तो मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और जो मेरे ब्लॉग में नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.